Hello and welcome to Study IQ PCS YouTube channel. Study IQ के पीसीएस यूट्यूब चैनल में आप सभी विद्यार्थियों का मैं विरत दुबे एक बार बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और आज का जो टॉपिक है, जो दोपहर दो बजे सोमवार से लेकर के शनिवार तक जो आपकी श्रृंखला चलती है All State PSCs के लिए, यानी जितने भी State PCs की प्रिपरेशन करने वाले स्टूडेंट हैं उनके लिए कॉमन जनरल स्टडी का पोर्शन अलग अलग दिन अलग अलग विषयों के साथ चलता है। जैसे कि सोमवार की हम बात करते हैं तो इसमें हम Art and Culture डिस्कस करते हैं। Art and Culture में भारतीय जो कला एवं साहित्य है इसके ऊपर यदि अगर हम नज़र डालेंगे तो आज का हमारा ये तीसरा एपिसोड है और इस तीसरे एपिसोड में आज हम डिस्कशन करने वाले हैं भारतीय वास्तुकला में भारतीय वास्तुकला में वैदिक वास्तुकला के ऊपर चर्चा रहेगी, यानी कि वैदिक काल में वास्तुकला कैसी थी। मैंने आपको बताया है कि कला के कई सारे अंग थे जिनका ये पहला पहली बार जो ये सेशन देख रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, इससे पहले के भी तीन सेशन हैं, दो सेशन हैं, उनको आप देख लीजिए। इसमें सबसे पहला वाला जो एपिसोड था उसमें मैंने आपको कला एवं संस्कृति का आ, के बारे में पूरा विस्तृत अध्ययन करते हुए आपको बताया था कि कला क्या है और आ, संस्कृति क्या है और कला के क्या क्या अंग हैं। उन्हीं अंगों में हम आज डिस्कशन कर रहे हैं वास्तुकला की। इंग्लिश में आप इसे architecture बोलते हैं। अर्थात वास्तु जो स्थान, वास्तु का मतलब है वास्तविक रूप में अगर देखा जाए तो वास्तु जो है वो स्थान से संबंधित है। किससे संबंधित है? स्थान से संबंधित है। निवास स्थान जो है जहां आप रहते हैं उसके इर्द गिर्द का जो परिवेश है उसको वास्तु के अंतर्गत रखा जाता है। मुख्यतः भवन निर्माण इसमें आता है, परंतु इसमें भवन निर्माण के साथ साथ इसमें भवन निर्माण के साथ साथ जो आपका नगर या फिर ग्राम निर्माण है या फिर जो भी ऐसा इलाका जहां पर आप रहते हैं उसको भी इसमें कवर किया जा सकता है। मसलन उसकी सड़कें या फिर वहाँ के गृह निर्माण की शैली या फिर उस नगर विन्यास की शैली के ऊपर भी चर्चा की जा सकती है। अब हम यहाँ पर चर्चा कर रहे हैं क्योंकि वास्तुकला वो भी वैदिक काल की, तो हमें वैदिक काल जो है उसके बारे में तो पता होना ही चाहिए, अर्थात हमें इतनी जानकारी तो एटलीस्ट होनी चाहिए कि ये वैदिक काल क्या है। वैदिक वास्तुकला के ऊपर जब चर्चा होगी तो इससे पहले आपको ध्यान होगा कि वैदिक काल से पहले आपको सैंधव सभ्यता मिलती है। सैंधव सभ्यता में जो वास्तुकला है इसके ऊपर हमने आराम से चर्चा करी है और इसके दो भाग हमने डिस्कशन किए थे। शुरुआत में मैं चाहता हूं कि जितने भी इतिहास के परिप्रेक्ष्य हैं या जितने भी इतिहास के History के जितने भी आपके चैप्टर्स हैं उनकी जो वास्तुकला अलग अलग कालों में रही है, जो आर्किटेक्चर्स रहे हैं, पहले उसको डिस्कशन करेंगे। उसके बाद हम दूसरी शैलियों के ऊपर चर्चा करेंगे, जैसे कि दूसरी शैलियों में हम मूर्तिकला के ऊपर चर्चा कर सकते हैं अलग अलग समयों की, या फिर हम उनके जो कला एवं संगीत का जो जो पोर्शन है उसके ऊपर भी हम चर्चा करेंगे। तो श्रव्य दृश्य जो भी कलाएं हैं सभी के ऊपर वन बाय वन चर्चा करेंगे। तो फिलहाल हम सैंधव सभ्यता की बात कर चुके हैं और सैंधव सभ्यता में हमने ये जाना था कि ये एक उत्कृष्ट एक उत्कृष्ट नगरीय सभ्यता का उदाहरण था। और जब ये एक उत्कृष्ट नगरीय सभ्यता के उदाहरण के तौर पर देखा जाता है तो ये अपेक्षा की जाती है कि इसके बाद आने वाला जो समय होगा वो और ज़्यादा नगरीकरण में रहा होगा। परंतु यहाँ पर ये जो विचार है ये काम नहीं आता। जैसे वर्तमान स्थिति को देखा जाए तो हम लोग आधुनिक युग में जीवन जीने वाले जो लोग हैं, अगर हम आज से सौ साल बाद के जीवन या आगे के जीवन की बात करें, यानी कि आज जो स्थिति है, अगर हम 2022 में हैं और अगर हम 100 साल आगे चले जाएं आज से, तो हमें ये विश्वास होता है कि निश्चित रूप से जो टेक्नोलॉजी है या फिर आज का जो समाज है वो और ज़्यादा विकसित हो चुका होगा। लेकिन जब हम बात करते हैं सैंधव सभ्यता की और उसके बाद आने वाली जो वैदिक सभ्यता है इसकी जब हम बात करते हैं तो यहाँ ऐसे संबंध देखने को नहीं मिलते। इससे स्पष्ट होता है कि शायद सैंधव सभ्यता का वैदिक सभ्यता से कोई डायरेक्ट संबंध नहीं रहा होगा, या फिर एकदम अच्छे तरीके का कनेक्शन नहीं मिलता है, या फिर बीच में कोई लूप होल है जिसे इतिहास अभी तक पहचान ना पाया हो। तो वैदिक सभ्यता की जब हम बात करते हैं तो यहाँ पर आपको जो सभ्यता मिलती है वो ग्रामीण मिलती है। सबसे मुख्य और विशेष बात यहाँ पर यह है कि जो जनजीवन है वो कैसा है, ग्रामीण है, जबकि सैंधव सभ्यता जो है वो नगरीय जनजीवन को रिप्रेजेंट करती है या प्रदर्शित करती है। अगर हम इन चीज़ों को ध्यान में रखते हैं तो जो ऋग्वेद है, अर्थात वैदिक काल में ऋग्वेद, जिसको कि हम संसार का सबसे प्रथम लिखित ग्रंथ के रूप में भी कभी-कभी मानते हैं, और ये भी हम जानते हैं कि वेदों में चार वेद हैं और इन चारों वेदों में सबसे पहला स्थान जिसका आता है वो है ऋग्वेद। इसी आधार पर वैदिक काल को भी दो भागों में बांटा जाता है, जो कि टोटल अगर देखा जाए तो 1500 से लेकर के 600 ईसा पूर्व तक का है, जबकि इसमें ऋग्वैदिक काल का जो समय है वो 1500 से लेकर के 1000 ईसा पूर्व तक का माना जाता है। अगर हम इन चीज़ों को ध्यान में रखते हैं कि 1500 से 1000 का समय यहाँ पर है और सैंधव सभ्यता की बात करते हैं तो 2350 से लेकर के 1750 के आसपास तक का ईसा काल का समय हमको यहाँ पर देखने को मिलता है। तो ये लगभग लगभग हमको अंदाजा हो ही गया कि इसके बाद की ये सभ्यता है और ये ग्रामीण सभ्यता है। ऋग्वेद में कई ऐसे वर्सेज हैं, कई ऐसे कह सकते हैं कि श्लोक हैं जिनमें इस बात का आभास होता है कि ये सभ्यता कैसी रही होगी और इसकी इसकी सभ्यता जो है वो ग्रामीण है। स्थापत्य संबंधी तमाम सारी जानकारियां हमको ऋग्वेद से प्राप्त होती हैं या मिल ही जाती हैं। जैसे कि अगर हम देखते हैं तो ऋग्वेद है, अच्छा ऋग्वेद में भी इसकी जानकारी मिलती है। ऋग्वेद के अलावा बड़े रूप में अगर देखा जाए तो अथर्ववेद जो है, उस अथर्ववेद में भी इसकी बड़ी विस्तृत जानकारी हमको देखने को मिल जाती है। अर्थात वेदों में वैदिक काल का जो गृह निर्माण पद्धति है, नगर नियोजन पद्धति है, ग्रामीण पद्धति है, उसका पूरी अच्छी तरीके से अलग-अलग जगहों पर व्याख्या की ही गई है। वैदिक काल में जो भवन बनाए जाते थे, जब हम भवन की बात करते हैं तो भवन का अर्थ यहाँ पर आपको निवास स्थान से लेना चाहिए।
लेकिन कुछ अर्थों में केवल ये निवास स्थान के ही रूप में रहा हो ऐसा कोई जरूरी नहीं है। मतलब भवन जो है वो निवास स्थान के रूप में ही यूज होता हो ऐसा कोई आवश्यक नहीं है, लेकिन हम इसे निवास स्थान के रूप में मुख्य तौर पर देखेंगे, यानी कि उनके रहने के इलाके पे मुख्य तौर पर देखेंगे। अब हम चूंकि ये कह रहे हैं कि इनका जो परिवेश है वो ग्रामीण है, अर्थात इनका जो परिवेश है वो कैसा है, ग्रामीण है, तो अर्थात यहाँ पर अर्थ क्या निकलता है कि यहाँ पर बड़े और पक्की ईंटों के मकान शायद नहीं देखने को मिलेंगे, आज की तरह की आधुनिक इमारतें यहाँ पर देखने को नहीं मिलेंगी। लेकिन क्वेश्चन ये है कि इनका परिवेश ग्रामीण क्यों था। इसका मुख्य कारण हमको समझ में आता है क्योंकि वैदिक काल जो है वो आर्यों का है। आर्यों की संस्कृति जो है वो प्रारंभ में अगर देखा जाए तो घुमंतु रही है। घुमंतु अर्थात यायावर जनजीवन इनका शुरुआत में देखने को मिलता है। वो एक जगह से दूसरे स्थान पर आगमन करते हैं या जाते हैं या घूमते फिरते हैं। और जब भी किसी व्यक्ति का एक स्थायी निवास नहीं होगा तो उसका जो टेम्परेरी हाउस जो बनेगा वो स्वाभाविक सी बात है कि इस तरीके का नहीं होगा कि जहां पर लोग स्थायी रूप से रह सकें। तो उतना ज़्यादा एडवांस लेवल पे आप नहीं बनाते। जब किसी चीज़ को आपको छोड़ के जाना ही है कुछ समय बाद, आप जहाँ के स्थायी निवासी नहीं अगर हैं तो आप उस जगह पर पूरी तरीके से अच्छी तरीके से अपनी चीज़ों को स्टैब्लिश नहीं करते हैं। तो ऐसा माना जा सकता है क्योंकि आर्य जो है वो साधु संतों के तौर पर देखा जाए या फिर घुमंतु प्रवृत्ति के तौर पर देखा जाए तो ये ज़्यादा थे। इसके कई कारण, कई सारे कारण हो सकते हैं, जिनमें से एक कारण ये भी हो सकता है कि वैदिक काल में जो वेद है वो श्रुति वेद के आधार पर रहा करता था, तो वो घूम घूम करके इधर से उधर जा करके इन जो वैदिक या आर्य जो सभ्यता है उसका प्रचार करते थे या फिर उसको रखते थे। तो स्वाभाविक सी बात है कि इनका जो घर बनेगा वो स्थायी नहीं होगा, वो कैसा होगा, अस्थायी होगा। लेकिन जैसे जैसे इन आर्यों ने एक जगह पर स्थिर होना शुरू कर दिया, जैसे जैसे आर्यों का निवास स्थान एक जगह पर सुनिश्चित होना शुरू हुआ, वैसे वैसे इनके घरों में भी सुनिश्चितता आनी शुरू हुई। परंतु क्योंकि एडवांस टेक्नोलॉजी के हाउसेज इनको बनाने की आवश्यकता पहले भी नहीं पड़ती थी, तो अभी भी जब ये स्थायी रूप से रहने लगे हैं तो इनके मकान उसी तरह के बन रहे हैं। ठीक है, तो ये एक कारण देखा जा सकता है कि वैदिक भवन जो है वो मुख्य रूप से घास फूस के बनते थे। ठीक है, घास फूस के बनते थे, या फिर कई जगहों पर कच्ची मिट्टी जो है, कच्ची मिट्टी के आपको मकान देखने को मिलते हैं। ठीक है, बांस का प्रयोग इसमें कई जगहों पर करते हुए देखा गया है, इत्यादि वगैरह हमको देखने को मिलती है। परंतु जब हम उत्तर वैदिक काल की तरफ थोड़ा थोड़ा बढ़ने लगते हैं तो हमको ये पता चलता है कि वो धातु का प्रयोग भी मकान बनाने में करने लगे थे, धातु का प्रयोग। लेकिन धातु का प्रयोग प्रचुर मात्रा में कर, करा जाता हो ऐसा समझ में थोड़ा कम ही आता है। तो वैदिक भवन जो है उसका एक आभास मैंने आपको बताया कि वैदिक भवन जो है वो जाहिर सी बात है कि मड में मड मेड हाउसेज जो है आपको ज़्यादा देखने को मिलेंगे, या फिर घास फूस छान छप्पर वाले जो मकान है वो थोड़ा ज़्यादा आपको देखने को मिलेंगे, ऐसा आभास आपको होगा ही होगा।
तो इस आधार पर अगर हम देखें तो वैदिक भवनों को तीन भागों में बांटा जाएगा। सबसे पहले अगर हम कोई भी भवन है, मतलब कोई भी जो वैदिक भवन बन रहा है, वो वैदिक भवन जो है उसके तीन भाग होंगे। मतलब ये जो पूरा का पूरा जो हाउस है, इसके हाउस के तीन भाग होंगे। इसमें से पहला भाग आपको देखने को मिल रहा है गृह द्वार। तो पहला भाग जो आपको गृहद्वार देखने को मिल रहा है, दूसरा द्वार जो है, दूसरा भाग जो है वो बैठक देखने को मिल रहा है, और तीसरा भाग जिसे आप पत्नी सदन कह रहे हैं, ये क्या है इसके ऊपर चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहले अगर हम गृहभाग की बात करते हैं तो गृहभाग जो है वो एक तरीके से प्रवेश द्वार है। वो क्या है? प्रवेश द्वार। प्रवेश द्वार का मतलब समझते हैं आप, इसको एंट्रेंस गेट कह सकते हैं। तो ये एक प्रकार का एंट्रेंस गेट हुआ करता था। जब आप किसी के घर में प्रवेश करते हैं तो आप इसको ऐसे इमेजिन करिए कि घर में दरवाजे के भीतर, ये दरवाजा है, इस दरवाजे के भीतर जैसे ही आपने प्रवेश किया तो यहाँ पर बैठने की आपके लिए जगह है या फिर एंट्री करके आ, आकर के रुकने की जगह है। ये आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। इसको आंगन के तौर पर भी जाना गया है, ये एक आंगन के तौर पर हुआ करता था, या फिर आपसे आजिर के नाम से जाना जाता था या आजिर के रूप से इसको देखा जाता था। मतलब आप एंट्री करते ही जिस स्थान पर रुकेंगे थोड़ा सा, ये नहीं कि एकदम एंट्री किए और सीधा जो है रूम में आ गए हैं, जैसे आजकल के आधुनिक मकानों में होने लगा है, आप एंट्री करते ही और सीधे जो है बैठक में आते हो। तो बैठक नहीं, बैठक से पहले आंगन वाला हिस्सा है, ठीक है। तो वो आंगन वाला हिस्सा हमको यहाँ पर देखने को मिल ही जाता है। इसके बाद जो दूसरा वाला हिस्सा है वो है आपकी बैठक। ये आपका हिस्सा जो है ये बैठक है। विशेषता अगर देखा जाए तो इसको सभा के नाम से जाना जाता था। इसको किस नाम से जाना जाता था? सभा। अब ये वो वाली सभा नहीं है जो आपको, जो आपने वैदिक काल में, ऋग्वैदिक काल में जो राजा महाराजाओं के मतलब सपोर्ट के लिए जो सभा बनती थी, सभा समिति और विदथ, वो वाली संस्था नहीं है। सभा, सभागार कहलाता था एक तरीके का, सभा स्थल कहलाता था जहां पर आकर के लोग बैठते थे। और ये वाले को आप लोग आंगन कह सकते हो, इस वाले को आप आंगन कह सकते हैं। आंगन के अलावा इसे आप अजीर भी कह सकते हैं। अजीर नाम का भी प्रयोग इसके लिए प्रयोग होता है, या अजीर का नाम का प्रयोग होता है। अब ये जो बैठक है या जो सभा है, ये विशेषता आगंतुकों के लिए है। आगंतुक का यहाँ पर अर्थ क्या है? आगंतुक अर्थात अतिथि, अर्थात गेस्ट के लिए, ठीक है। तो जो गेस्ट होंगे वो आकर के यहां पर बैठेंगे। बेसिकली स्वाभाविक रूप से देखते हैं कि ये वाला स्ट्रक्चर आज भी हमको देखने को मिलता ही है कहीं ना कहीं। आपके आधुनिक जो भवन बनते हैं उसमें भी एक, एक गेस्ट रूम होता है जहां पर आकर के गेस्ट बैठते हैं, रुकते हैं। सभा ये नहीं कि घर के भीतर जाकर के प्रवेश कर जाते हो, ऐसा नहीं होता। तो आगंतुक जो है जहां पर आकर के बैठेंगे या कुछ दिन के लिए अतिथि जहां पर आकर के रुक रहा है, बैठ रहा है, उस स्थान को हम लोग बैठक या आगंतुक भवन के रूप में जानते हैं। इसे आगे चल करके आस्थान मंडप के तौर पर भी जाना गया, माने सभा को आस्थान मंडप भी कहा जाता है। आस्थान मंडप के रूप में भी कई जगहों पर वेदों में इसकी व्याख्या की गई है। तो आस्थान मंडप या सभा ये बैठक हुआ करता था, ये घर का दूसरा हिस्सा है। घर के तीसरे हिस्से की बात करेंगे तो इसे पत्नी सदन भी कहा गया है।
पत्नी सदन का मतलब ये है कि आपको मालूम ही है कि स्त्री जो है वो घर के भीतर रहेंगी और स्त्री जो है वो समाज में उस समय भी जो है एक तरीके से लज्जा का विषय है। लज्जा का विषय का मतलब ये नहीं कि स्त्री का होना लज्जा का विषय है, मतलब स्त्री जो है वो सम्मान का विषय है और जो भी चीज़ सम्मानित होती है वो सामूहिक रूप से अगर देखा जाए तो उनका प्रदर्शन नहीं किया जाता है, ऐसी कुछ मान्यता वहां पर रही होगी या जो भी है। इसको आप लोग अंतःपुर के नाम से भी जानते हैं, कई जगहों पर इसे अंतःपुर भी लिखा गया है। तो ये अंतःपुर है, ये नहीं कि कोई भी आया है तो घर के भीतर तक ही घुसता चला जा रहा है। आजकल के आधुनिक घरों के निर्माण में कई जगहों पर इस तरीके की एब्सेंस देखने को मिलती है कि घर जो है पूरे तरीके से दिख ही जाता है, या पहला ही वाला जो घर होता है वो बेडरूम हो जाता है। तो एक तरीके से उस समय का ये बेडरूम है, राइट। तो ये पत्नी सदन <coughs> माफ कीजिएगा, जिसे अंतःपुर के नाम से जाना जाता है, वो आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। अब ये सारी चीजें तो हो गई समाज के तौर पर, लेकिन क्या इस तरीके के घरों में ईश्वर के लिए या देवस्थान का भी कोई स्थान आपको देखने को मिलता है? तो एक है यहाँ पर अग्निशाला। अग्निशाला जो है मुख्यतः अगर देखा जाए तो ऋग्वैदिक काल के लोग जो हैं वो अग्निबाधा या अग्निबाधक जिसको बोलते हैं, अग्नि को बांधने का काम करते थे। बांधने का मतलब यहां पर यह नहीं है कि आप मतलब गुलामी वाला सेंस नहीं लेकर के आइएगा, अर्थात अग्नि का आह्वान करने का स्थान है, ठीक है, अग्नि वादक, ठीक है, अर्थात अग्नि के आवाहन का स्थान। आवाहन का मतलब समझते हैं, मतलब बुलाने का स्थान। और ऐसा माना जाता है कि ये जो अपने घरों की रक्षा जो है, घरों की रक्षा करने के लिए अग्नि का आवाहन करते थे। घरों की रक्षा हो, नगर की रक्षा हो, गांव की रक्षा हो, इसके लिए अग्नि स्थान बनाया जाता था। तो ये अग्निशाला इसी के प्रयोग में होती थी। अग्निशाला में अगर हम देखें तो ये भवन में एक बड़ा सा, कह सकते हैं इसके लिए एक बड़ा सा स्थान बनाया जाता था। अब इस बड़ा सा स्थान बनाने का कारण हो सकता है कि बड़ा सा स्थान, बड़ा सा स्थान बनाने के कई कारण हो सकते हैं कि कई सारे लोग एक साथ बैठ करके पूजा पाठ कर सकें, या फिर अग्नि का स्थान थोड़ा सा बड़ा होना ही चाहिए, वरना अगर संकुचित जगह पर अग्नि प्रज्वलित करी है तो उससे आग लगने की संभावना ज़्यादा बढ़ जाएगी। वैसे भी ये घास फूस के बने हुए मकान हुआ करते थे, घर हुआ करते थे। तो यहाँ पर एक एक कक्ष इसके लिए बनाया जाता था जिसे आप अग्निशाला या अग्निकक्ष बोल सकते थे। इसी में अगर देखा जाए तो तमाम सारे जो श्रौत कार्य होते हैं, ठीक है, श्रौत कार्य हो तो इसका प्रयोग किया जाता था। अब ये श्रौत कार्य का मतलब आप समझिए, श्रुत विहित जो कर्म होते हैं, श्रुति विहित कर्म अर्थात सुन करके किए जाने वाले कर्म। कुछ स्मृति विहित कर्म होते हैं, उसने उन्हें उनको हम लोग बोलते हैं आ, स्मृति कार्य, ठीक है। तो ये श्रौत कार्य हैं, इसका हमें ध्यान रखना है। श्रौत कार्यों के लिए हमको प्रयोग करना पड़ता था किसका, या आवाहन करना पड़ता था किसका, अग्नि का करना पड़ता था, ठीक है। तो इसका विशेष प्रयोग हमको यहाँ पर देखने को मिलता है श्रौत कार्यों के लिए, अग्निशाला का प्रयोग करने को देखने को मिलता है। इसके अलावा एक पॉइंट हमको यहाँ पर और समझना चाहिए, या एक पॉइंट और हमको स्पष्ट होना चाहिए कि आगे चल करके जो बड़े बड़े घर बने, बड़े घर, बड़े घर या बड़े प्रासाद जो बने, जिसमें राजा महाराजा रहने लगे थे, उनकी अगर हम बात करते हैं तो इन बड़े प्रासाद गृहों में इसी अग्निस्थल को ही देवघर कहा जाना शुरू कर दिया गया। तो ये एक तरीके से देवघर यानी कि इसी को ही आगे चल करके पूजा घर के रूप में जाना जाना शुरू कर दिया गया, जो कि हर एक व्यक्ति के घर में एक पूजा घर का स्थान होना सुनिश्चित हो गया है। ठीक है, तो ये आपने अग्निशाला से संबंधित चीजें भी समझ ली होंगी। वैदिक वास्तुकला में कुछ और चीजों को अगर हम समझना चाहें तो हमको एक पॉइंट यहां पर और देखने को मिलेगा कि वैदिक देखिए पॉइंट लिखा है, वैदिक साहित्यों से उस समय के भवन निर्माण कला में सादगी एवं सुरुचि का पता चलता है। सादगी एवं सुरुचि का पता चलने का अर्थ क्या है कि ऐसा नहीं है कि जो ये जो वैदिक घर थे ये सुंदर नहीं होते थे, ये भी सुंदर होते थे, लेकिन प्राकृतिक रूप से ये समझते थे, प्राकृतिक सुंदरता यहाँ पर आपको आपको अधिक देखने को मिलेगी, प्राकृतिक सुंदरता आपको अधिक देखने को मिलेगी। और ये आडंबरों से बचते थे। आजकल के घरों में तमाम सारे आडंबर होते हैं, यहाँ पर एक बड़ा सा सीनरी होना चाहिए, यहाँ पे बड़ा सा एक नर्तकी की मूर्ति होनी चाहिए, वहाँ पर एक बड़ा सा एक गुलदस्ता होना चाहिए, है ना, इस तरीके का तमाम प्रकार की चीज़ें। अनर्गल यहाँ पर संगीत वाद्य यंत्र रखे होने चाहिए, भले बजाने आने आते हों या ना आते हों। तो ये जो बाह्य आडंबर वाली चीज़ें हैं उससे बिल्कुल इनका कोई लेना देना नहीं था। ये चीज़ हमको वैदिक साहित्यों से स्पष्ट होती है कि उनका जो भवन निर्माण है, मतलब आप भवन का इस्तेमाल किस लिए कर रहे हैं, भवन का इस्तेमाल रहने के लिए कर रहे हैं, तो बस रहना भर हो जाए इतना ही वहां पर आवश्यक वस्तुएं मिलती थी। और रहने में भी जो सामाजिक अंतर होने चाहिए उसके अनुसार वो रहना हो जाए, वो हमको वहां पर देखने को मिल जाता है। मसलन कि कोई आएगा तो कहाँ रुकेगा, कोई घर का है तो कहाँ रुकेगा, स्त्रियां हैं तो कहाँ रुकेंगी, पूजा घर कहाँ होगा इत्यादि, घर की सुरक्षा कैसे की जाएगी, खेती बाड़ी है तो वो कहाँ होगी इत्यादि, इस चीज इस चीज़ों का ध्यान ये मतलब मोस्टली यहाँ पर रखते हुए देखते हैं, देखने को मिलता है। एक बात यहाँ पर आती है जो महाकवि सायन है, सायन ने मान को और वशिष्ठ को, ऋग्वैदिक साहित्यों में या वैदिक साहित्यों में मान और वशिष्ठ दो ऐसे लोग हैं जिनकी उत्पत्ति कुंभज के रूप में कही गई है। कुंभज अर्थात घड़े से जन्म लेने वाले, घड़े से जन्मा इनको माना गया है। तो ये जो मान है ना, आगे चल करके देखिए हम लोगों ने देवी देवता जो है ना वो तमाम प्रकार से चुने हुए हैं। जैसे हमारे यहाँ घर निर्माण की जो व्यवस्था करते हैं तो आपको मालूम ही है कि भवन निर्माण के लिए जो वास्तुकार हैं उन वास्तुकार को भी हमने देवी देवता का रूप दे रखा है। कई प्रकार से कई जगहों पर हमने टूल्स जो हैं उनको भी देवी देवता का नाम दे रखा है, क्योंकि जो भी चीज़ हमारे काम आती है, जो हमारे लिए हितकारी है, हम उसे स्थान जो है वो थोड़ा उच्च देते हैं। तो यहाँ पर इस चीज़ को हमको देखने को मिलता है। तो सायन ने मान को कुंभज कहा है और संभवतः ये कुंभज जो है वो अगस्त ऋषि के रूप में जाने गए हैं। और अगस्त ऋषि जो हैं ये जिनकी ये जो जिनका जन्म जो है घड़े से माना गया है, इनको जो है वैदिक कालीन वास्तुकला, इनका संबंध जो है वैदिक वास्तुकला से रहा है, वैदिक वास्तुकला से। क्योंकि अगस्त ऋषि की अगर हम बात करते हैं तो अगस्त ऋषि ने एक ग्राम कैसा होना चाहिए, एक ग्राम में क्या क्या आवश्यक वस्तुएं होनी चाहिए, इन सब चीज़ों को परिभाषित किया है। और इन्होंने मतलब इस चीज़ को मतलब इनके द्वारा अगर हम थोड़ा सा कल्पना करवा सकें आपको कि ग्राम जो है वो थोड़ा सा एक शांतिपूर्वक जगह पर कई सारे घरों को मिला करके बनाया जा सकता है, जिसमें आवश्यक रूप से एक पाठशाला भी रखी जा सकती है जिसमें ऋषिगण जो है वो पाठ पठन कर, का कार्य करेंगे। इसके अलावा एक अग्नि का स्थान होना चाहिए, इसके अलावा जो है आसपास नदी होनी चाहिए, इसके अलावा जो घर है, ये जो गांव है पूरी तरीके से सराउंडिंग होना चाहिए, सराउंडेड होना चाहिए, जो बांस के बाड़े वगैरह इत्यादि लगाए जाते हैं उन सब चीज़ों से सराउंडेड होना चाहिए। ऐसी सब चीज़ें हमको यहाँ पर अगस्त ऋषि के द्वारा देखने को सुनने को मिलती हैं, तो शायद इसी वजह से ऐसा सायन ने कहा होगा। अब इसमें कुछ नाम और आते हैं, जैसे वास्तव वास्तवस्पति का नाम आता है। वास्तवस्पति जो हैं ये किस नाम से जाने जाते हैं, इनके बारे में अगर हम थोड़ा सा परिचय आपको दें तो ऋग्वेद में एक स्थान पर वास्तवस्पति का नाम आता है। वास्तवस्पति वास्तविक रूप में उस देवता के रूप में उसको माना जा रहा है जब कोई घर का निर्माण करने चल रहा है। जैसे आज भी ऐसा होता है, जब आप मकान निर्माण करने चलते हैं तो नींव डालते हैं, तो जब कभी भी वैदिक काल में कोई घर का निर्माण किया जाता था तो घर निर्माण से पूर्व जिस देवता का आवाहन किया जाता था वो देवता जो है वो कौन है, वास्तवस्पति है। ठीक है, आवाहन करने का मतलब मैं आपको पहले ही बता चुका हूं, बुलाना, यानी कि देवताओं की देवताओं की अगर उपस्थिति में कोई कार्य हो रहा है तो निश्चित रूप से वो ठीक ही होता था, ऐसा बिलीव तो आर्यों में है ही, आज भी है। तो जब घरों की स्थापना हो रही तो घर स्थापना के समय जिस देवता को बुलाया जा रहा है वो वास्तवस्पति के रूप में जाना जा रहा है। आगे चल करके वास्तवस्पति के साथ साथ एक नाम जुड़ जाता है जिसे आप इंद्र कह रहे हैं, इंद्रा या इंद्र, इंद्रा नहीं है, इंद्र ही है, यहाँ पर इंद्र है। तो वास्तवस्पति और इंद्र जो हैं ये बुलाए जाते थे जिस समय घर की नींव या घर निर्माण किया जाता था। आगे चल करके वास्तवस्पति के साथ स्वाष्ट्रा को बुलाया जाना शुरू किया गया। ये स्वाष्ट्रा जो है ये कौन है, ये कुशल कारीगर के रूप में जाने जाते थे, कुशल कारीगर, ठीक है, कुशल कारीगर, ठीक है। तो स्वाष्ट्रा के रूप में इनको जाना जाता था। ये गृह निर्माण के देवता के रूप में इन दोनों लोगों की पूजा हो रही है, इसको आप गृह निर्माण का देवता कह सकते हैं, गृह निर्माण देवता। तो ये पॉइंट भी समझ में आ गया। तो ये भी एक वास्तुकला का पॉइंट है कि घर जब बुला रहे बना रहे हैं तो उससे पहले जो है कुछ चीजें भी करी जा रही हैं। इसके अलावा अश्वमयी या आयसी जो है ये क्या है, अश्वमयी या आयसी के ऊपर जरा चर्चा की जाए तो ये एक प्रकार से दुर्ग का नाम है। एक अश्व अश अश्मयी है या अश्ममयी है, कहीं कहीं अश्ममयी भी लिखा है, अश्ममयी या अश्मयी ऐसे करके लिखा है। ये एक प्रकार से दुर्ग का नाम है, तो दुर्गों के नाम को हम लोग अश्मयी के नाम से जान रहे हैं या आयसी के नाम पर भी जान रहे हैं। विशेषता आयसी जो घर है, ये जो घर है ये मूल रूप से धातु से निर्मित हो रहा है, इसमें धातु का प्रयोग किया जा रहा है और धातु के प्रयोग में भी लोहे का प्रयोग हो रहा है। अब यहाँ पर सिंधु घाटी सभ्यता से एक विशेष डिफरेंस भी हमको देखने को मिल जाता है। ये आयसी जो है इसमें धातु का प्रयोग हो रहा है और धातु में भी मुख्य रूप से आयस, इसको कृष्ण अयस के रूप में कहा गया है, लोहा इत्यादि जो है उसका प्रयोग हो रहा है, थोड़ा बहुत यहाँ पर प्रयोग होना शुरू हुआ है। तो पत्थर या पत्थर के ज्यादातर जो मकान बन रहे हैं, पत्थर का मतलब यहाँ से थोड़ा सा जैसे कठोर जो मिट्टी वाला पार्ट है उसको भी पत्थर के अंतर्गत गिना जा रहा है। तो पत्थर और धातु के उपयोग जो है आपको ऋग्वैदिक आर्यों के द्वारा देखने को मिल रहे हैं और उनके द्वारा निर्मित जो मकान है वो अश्मयी और आयसी के रूप में जाने जा रहे हैं। मेरे ख्याल से आपको ये पॉइंट भी क्लियर हो रहा होगा, ठीक है। अब अगर हम ग्राम की बात करते हैं तो ऋग्वेद में कई जगहों पर ग्राम शब्द का प्रयोग किया गया है और कई जगहों पर ऋग्वेद में भी किया गया है और ऋग्वेद के बाद जो दूसरे वेद हैं, अन्य वेद जो हैं, अन्य वेद, उनमें भी कई जगहों पर आपको ग्राम का स्थान देखने को मिल रहा है। ग्राम मतलब वही साधारण तौर से गांव जिसे आप कहते हैं, वो गांव ही जो है वो ग्राम है, राइट, उसी को ही कह रहे हैं। गांव जो है छोटे बड़े भी होते थे, व्यवस्थित भी होते थे और कई जगहों पर अव्यवस्थित प्रणाली भी आपको देखने को मिलती है। लेकिन जो बड़े गांव हैं उन्हें महाग्राम कहा जाता था, ठीक है। बड़े गांव को क्या कहा जाता था? महाग्राम कहा जाता था, जिसमें से कुछ महाग्राम ऐसे हैं जिनमें दो प्रवेश द्वार हैं और अधिकतर महाग्रामों में चारों तरफ एक एक प्रवेश द्वार हमको देखने को मिलता है, यानी कि चारों तरफ से एक एंट्री गेट देखने को मिलता है। और बड़ी बात यह है कि ये जो गांव बनाए जाते थे जिनमें चारों तरफ से बड़ी एंट्री गेट आपको देखने को मिलती है, जैसे मान लेते हैं ये गांव है और इस गांव में आपको चार तरह से यहाँ पर, यहाँ पर और यहाँ पर और यहाँ पर एंट्री गेट देखने को मिल गया। तो इन घरों पर तोरण टाइप की चीज बनती थी। अब तोरण वगैरह का प्रयोग आपको मौर्यकालीन वास्तुकला में अच्छी तरीके से पढ़ने को मिलेगा, लेकिन तोरणों का प्रारंभिक रूप जो है वो आपको ऋग्वैदिक काल और वैदिक काल में देखने को मिल ही जाता है कि गांव के चारों ओर प्रवेश करने के लिए ऐसे बड़े बड़े से बांस जो है वो जमीन में गाड़े जाते थे और इन बांसों पर जो है बड़ा सा एक एंट्री गेट टाइप का बनाने के लिए कई सारे बांसों को जोड़ करके ये इस तरीके का एंट्री गेट जो है वो तैयार किया जाता था। तो ये चारों तरफ प्रवेश द्वार इस तरीके से तोरण द्वार के रूप में देखने को मिलते हैं। तो एक तो गांव बनाने की भी परंपरा थी, लेकिन जहां पर थोड़े मिट्टी के मकान बनते थे, पुर जो हैं ये विशेष रूप से अगर देखा जाए तो मिट्टी के बनाए जाते थे। इसमें जो मकान बनते थे वो मिट्टी के बनते थे और ग्राम में जो मकान बनते थे वो ज्यादातर घास फूस के बनते थे, ठीक है, या फिर इसमें बांस का प्रयोग कई बार ज्यादा किया जाता था, ठीक है। वैसे भी बांस भी एक प्रकार की घास ही आपको मालूम ही है।
तो ये पॉइंट आपको जरूर ध्यान रखना है। पुर की अगर हम बात करते हैं तो संस्कृत साहित्य में पुर शब्द जो है वो नगर के लिए प्रयोग हो रहा है। तो आप देख ही सकते हैं कि जहां घास फूस का गांव बन रहा है उसकी जगह पर अगर मिट्टी का मकान बन रहा है तो थोड़ा सा एक लेवल एडवांस है, राइट। तो ये एक लेवल एडवांस है तो थोड़ा सा नगर टाइप का यहाँ पर देखने को मिल रहा है, थोड़ा ज्यादा व्यवस्थित हो रहा है, उससे ज्यादा स्थायी है ये। दुर्ग या गढ़ का भी प्रयोग हमको देखने को मिल रहा है। अब ये दुर्ग या गढ़ जो होते थे ग्रामों के कई बार अंदर होते थे और कई बार जो है ये गांव के पास भी हमको देखने को मिलते हैं। तो गांव के पास या गांव के अंदर होते थे। और इन दुर्ग या गढ़ों का विशेष रूप से इनके चारों ओर एक रक्षा प्राचीर बनाई जाती थी। जैसे मैंने आपको यहाँ पर भी बाउंड्री, चाहे वो गांव बन रहा हो चाहे वो दुर्ग बन रहा हो, सब जगह रक्षा प्राचीर बनेगी और इसका निर्माण किया जाता था। इसका निर्माण किस किस कार्य से रहा होगा? विशेषता रक्षा करने के लिए, चाहे वो मतलब राक्षस वगैरह का उस समय ज़्यादा उपयोग हो रहा है ना शब्दों में, तो राक्षस वगैरह का प्रयोग मतलब उनसे सुरक्षा के लिए, या फिर दूसरे आक्रमणकारी जो हैं या फिर जंगली जीव जो है उनसे रक्षा के लिए इस प्रकार की चीज़ों का प्रयोग होते हुए दिखाई देता है। वैदिक वास्तुकला में अगर हम देखेंगे तो ये तो हो चुका है, इसके बारे में मैंने अभी अभी आपको बताया। इस पे एक पॉइंट आपको ये वाला देखने को मिलेगा। पुर के स्थिति में अगर हम देखेंगे तो पत्थर के बने पुरों का जो उल्लेख है वो आपको ऋग्वेद में देखने को मिलता है। तो जो पत्थर के बने पुर हैं उसी को अश्मयी पुर कहा जा रहा है या इसी को अश्मयीपुर भी कहा जाता है। तो अश्मयीपुर जो है वो पत्थर के बने हैं। इसके अलावा मैंने आपको बताया था कि एक और नाम मैंने आपको बताया था जो कि अश्मयी के साथ साथ है, जिसे आप आयसी कह रहे हैं। आयसी दुर्ग जो हैं, ये आयसी दुर्ग जो थे जिसमें धातु का प्रयोग आपको होते हुए देखने को मिलता है। अब एक नाम यहां पर और इंपॉर्टेंट है, गोमतीपुर। गोमतीपुर विशेष रूप से गौशाला के रूप में देखी गई है, गौशाला के रूप में। और गांव के अंदर कई ऐसे स्थल होते थे जिसमें गायों को रखा जाता था, वो गौशाला कह सकते हैं, गोमतीपुर कह सकते हैं। अर्थात घरों में निवास में मनुष्यों का ही नहीं पशुओं का भी एक कह सकते हैं कि स्थल है जिसमें पशुओं का भी निवास स्थान आपको बनाना पड़ता था। तो देवी देवताओं के लिए हो गया, पशुओं के लिए हो गया और स्वयं के लिए हो गया। ठीक है, आवश्यकता के अनुसार सारी चीजें यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती थी। ये चीज आपको यहाँ पर एक दो पॉइंट मैं आपको और थोड़ा सा एक्स्ट्रा इस पे बता देता हूं, उसके बाद हम आगे चलते हैं। एक दो पॉइंट इसमें और आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा बता देते हैं, इससे कि आपको पता है ये जो घर बनाए जाते थे, घरों का जो निर्माण होता था, गांव में हो या फिर पुर में हो, जो भी घर बनाए जाते थे, इन घरों को कई जगहों पर इतना सुंदर बनाया जाता था कि इनको आप मतलब इनकी सुंदरता की तुलना जो है वो हथिनी से की जाती है। और हथिनी की जो पीठ होती है ना वो काफी सुंदर होती है, ऐसा माना जाता है। तो जो घरों के जो जो छत बनाई जाती थी उसी प्रकार से उसमें कर्व होते थे जिस प्रकार से हथनी की पीठ पर होता है। तो इसकी तुलना हथनी की पीठ से भी करते हैं। और घरों को कई बार इस प्रकार से भी सुंदर बनाया जाता था कि उसमें तुलसी स्थान भी होता था, तुलसी स्थान रहे, या फिर उसमें अग्नि स्थान भी रहे, अग्नि स्थान रहे, देव स्थान रहे, अतिथि स्थान रहे, ठीक है, अतिथि स्थान रहे, इन सब चीजों का थोड़ा सा ध्यान रखा जाता था। इसके अलावा घरों के प्रवेश द्वार जो हैं, घरों के प्रवेश द्वार के मुख जो हैं वो किस तरफ रहेंगे, इस पर भी थोड़ा सा ध्यान रखते थे, जिसे आप वास्तुशास्त्र कहते हैं। साथ ही साथ इस बात का भी ध्यान रखा जाता था कि गांव में अच्छी तरीके से बनने वाले जो घर हैं उसमें शुद्ध हवा और शुद्ध पानी की जो है वो अच्छी तरीके से व्यवस्था रहे, तो हवा और पानी की व्यवस्था भी यानी वेंटिलेशन वगैरह की व्यवस्था भी बहुत अच्छी तरीके से करते थे। इसके अलावा अगर हम देखें तो सुरक्षा के तौर पर, जैसे मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले यहाँ पर एक पॉइंट बताया था, सुरक्षा के तौर पर एक थोड़ा सा पॉइंट मैंने आपको यहाँ पर समझाया था। आते हैं पीछे तो हम, हम आपको दिखाते हैं। यहाँ पर देखिए रक्षा प्राचीर की बात हो रही है, तो रक्षा प्राचीर को लेकर के इतिहासकार हर्बल का एक कथन है, वो मैं आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ। हर्बल, इतिहासकार हर्बल जो है वो क्या कहते हैं, इनका कहना यह है कि गांव जो है मुख्य रूप से अगर देखा जाए तो ये गांव जो हुआ करते थे मुख्य तौर से आयताकार होते थे। गांव जो थे ये मुख्य रूप से कैसे थे, मुख्य रूप से आयताकार थे, आयताकार। और क्योंकि आयताकार थे तो इनके बाड़े जो बनाए जाते थे वो बाड़े भी थोड़ा आयताकार आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। शतपथ ब्राह्मण हो, ऋग्वेद हो या फिर छांदोग्य उपनिषद हो इत्यादि में इस प्रकार की प्रणाली का प्रयोग हुआ है, जिसको हार्बल जो है उन्होंने प्रमाणित भी किया है। इसके अलावा पर्सी ब्राउन नाम के एक इतिहासकार हैं, पर्सी ब्राउन, पर्सी ब्राउन नाम के इतिहासकार हैं, उन्होंने बताया कि जो बाड़ा बनाया जाता था, बाड़ा का मतलब समझ रहे हैं ना, ये जो सराउंडिंग है, रक्षा प्राचीर जो है, जो किनारे किनारे घेरा बनाया जा रहा है, इस घेरे में मुख्य रूप से लकड़ी का प्रयोग किया जाता था, अर्थात ये लकड़ी के बाड़े बनाए जाते थे। ये कोई बहुत बड़ा मतलब बात उन्होंने नहीं बताई, लेकिन ठीक है कि उस समय ऐसी सारी चीजें होती थी, गढ़ वगैरह रहते थे। और ये भी यहां पर स्पष्ट किया गया है कि कई जगहों पर इस बड़े बड़े पुरों की रक्षा के लिए, जो बड़े बड़े पुर बनाए जाते थे, इन पुरों की रक्षा के लिए अगर देखा जाए, ये जो बड़े बड़े पुर बनाए जाते थे, इनकी रक्षा के लिए कई जगहों पर इनके किनारे खाई बनाई जाती थी। खाई समझते हैं ना, बड़ी बड़ी खाई, गड्ढे जो थे वो वो भी बनाए जाते थे, या फिर थोड़ी ऊंची दीवारें भी बनाई जाती थी, दीवारें, ठीक है, और इस तरीके से पुरों की रक्षा करी जाती थी। तो ये सब कुछ स्पेशल जो है आपको मैंने चीजें बताई जो वास्तुकला से संबंधित थी। उम्मीद करते हैं जो ऋग्वैदिक वास्तुकला है या वैदिक साहित्य के से संबंधित जो वास्तुकला है वो आपको समझ में आई होगी। घरों को बहुत अच्छी तरीके से, सुंदर तरीके से सजाने का भी कार्य किया जाता था। कई जगहों पर वेदों में अच्छे या सुंदर घरों को वधू से तुलना करी गई। जैसे वधू का स्थान होता है सुंदरता के लिए, वधू अर्थात बहू का जो स्थान होता है, वधू को सुंदर रूप में देखा गया। उसी तरीके से यहाँ पर अगर देखा जाए तो इनका भी स्थान माना गया है, घरों का स्थान माना गया है। घरों को लोग सजाते थे, अलंकृत करते थे, उस पर डिजाइन भी बनाते थे, लेकिन वो वैदिक डिजाइनें हुआ करती थी, वैदिक साहित्य से संबंधित। ठीक है, तो आज के इस लेक्चर में फिलहाल इतना ही। मुलाकात करेंगे अगले सत्र में, तब तक के लिए सभी भाइयों बंधुओं को नमस्कार, धन्यवाद।